हेलो दोस्तों, welcome back. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे what is an interview, interview क्या होता है और interview का क्या बेसिक पर्पस होता है और उसके लिए हमको किस तरीके से प्रिपरेशन करनी चाहिए। कभी भी interview देने जाने से पहले हमको कौन-कौन से टॉपिक्स को क्लियर करना चाहिए, कौन-कौन सी चीज़ों को क्लियर करके जाना चाहिए सो that कि हम उसमें, अ, अपना बेस्ट दे पाएँ। ठीक है, सो यहाँ पर एक ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है communication skills की सीरीज़ में, क्योंकि जो interview होता है वो बहुत ही ज़्यादा, अ, एक तरीके से अगर आपका communication skills अच्छा होगा, भले ही आपके पास में थोड़ी सी कम नॉलेज हो, तो भी आप एक ब-, बहुत ही अच्छा सा परफॉर्म कर पाओगे। ठीक है, एक तरीके से कॉन्फिडेंस जो होता है वो मेंटेन करके रखना, भले ही आपके पास में थोड़ा सा नॉलेज ना कम हो, तो ये हमको सीखना एक आना ही चाहिए। ठीक है, जो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं कि क्या interview एक्चुअल में होता क्या है। तो यहाँ पर इसकी डेफिनेशन की बात करें तो एक तरीके की क्या होती है, फॉर्मल मीटिंग होती है। जैसे इनफॉर्मल मीटिंग का अगर मतलब क्या होता है, जैसे हम अपने घर में बात करते हैं, परिवार में बात करते हैं, रिश्तेदारों में बात करते हैं, तो उस तरीके से नहीं, हम दो पोजीशंस के बीच में जाकर के बात कर रहे होते हैं। हम, हमारा जो कोई बॉस बनने वाला होता है, हम उससे बात करने जा रहे होते हैं। तो हमको अपना जो लैंग्वेज का स्टाइल है, जो भी वॉइस की टोन और टोन ऑफ वॉइस है, ठीक है, पिच है, उसकी स्टाइल है, स्पीड है, हर कुछ को, हर एक चीज़ को मेंटेन करके रखना होता है, अपनी bodylanguage को मेंटेन करके रखना होता है, आई कॉन्टैक्ट, ये सारी चीज़ें दोस्तों बहुत ही मैटर करती हैं, जिसके बारे में हम लोग पहले ही ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो the interview is a formal meeting, एक तरीके से दो लोगों के, दो लोग तो यहाँ पर एटलीस्ट होते ही हैं किसी भी interview में। एक तो इंटरव्यूअर होता है जो कि interview लेता है और दूसरा होता है इंटरव्यूवीज, मतलब कि जो interview देता है। देते हैं का मतलब कि जो कोई भी देने के लिए जा रहा है, अपनी जॉब के लिए जा रहा है, तो वो इंटरव्यूवीज हो गया। ठीक है, तो यहाँ पर interview is conducted to ask questions. जो इंटरव्यूअर होता है वो क्या करता है, अ, कुछ क्वेश्चंस को पुटअप करता है जिसका आंसर इंटरव्यूवीज देते हैं। सो यहाँ पर, यहाँ इसका मतलब लिखा हुआ क्या हुआ है कि the interview is conducted to ask questions. इसमें, इसमें interview में क्या होता है, कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और जो यहाँ पर लिखा है कि कुछ इन्फॉर्मेशंस को, इसका क्वेश्चंस का पा-, को पूछने का सीधा सा पर्पस यही होता है कि उसकी कुछ जो भी interview विवीज है, मतलब कि जो भी देने के लिए आया है interview जॉब के रिगार्डिंग में आया है, उसकी इन्फॉर्मेशन को देखना कि वो उस प्रोफाइल के लिए सुटेबल है या फिर नहीं है। ठीक है, फ्रॉम द interview. सो यहाँ पर देखिए आगे क्या लिखा है कि there are many factors to keep in mind while preparing for an interview. बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जिसका हमको ध्यान रखना चाहिए अगर हम किसी भी तरीके के interview की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो इसमें जो सबसे पहला हमारा पॉइंट आता है कि एटलीस्ट हमको उस कंपनी के बारे में, उस इंडस्ट्री के बारे में तो पता ही होना चाहिए जिसके लिए हम interview देने जा रहे हैं, कि एक्चुअल में वो जो कंपनी है वो क्या मैन्युफैक्चर करती है, वो क्या बनाती है, या फिर वो किस तरीके के काम कर रही है अलग-अलग फील्ड में। उसके बारे में तो हमको कंपनी की अच्छे से ही उसका प्रोफाइल के बारे में बढ़िया से अच्छे से नॉलेज होनी चाहिए। ठीक है, ये कि काम क्या करे वो कंपनी, ठीक है, और हमको क्यों जाना है वहाँ पर, ये सारी चीज़ें हमको एक तरीके से, ये तो कॉमन सेंस वाली बात है। ठीक है, अब उसके बाद में दोस्तों दूसरा आता है कि क्लैरिफाई योर सेलिंग पॉइंट्स, मतलब कि अपने आप को आप क्यों उस जॉब के लिए प्रस्तुत कर रहे हो या फिर प्रेजेंट कर रहे हो, वो क्यों, ये अपने पॉइंट्स आपका क्लियर होना चाहिए कि आपको उस वही जॉब का जॉब क्यों आपको चाहिए, ठीक है। ये आपको क्लियर होना चाहिए कि आप उस जॉब को ही क्यों चाहते हो, आप उस पोजीशंस को ही क्यों नहीं को, कोई क्यों चाहते हो। अगर आप चाहो तो दूसरी जगह पर इंटरव्यूज़ दे सकते हो और दूसरी जगह आप बढ़िया से सिलेक्ट भी हो सकते हो, बट आप क्यों उस कंपनी के लिए आए हो पर प्रॉपर तरीके से। तो ये भी आपको बहुत ही अच्छे तरीके से इस वाले पॉइंट का भी आंसर पता होना चाहिए बढ़िया सा। उसके बाद में दूसरा थर्ड पॉइंट आता है कि थिंक पॉजिटिव। ऐसा नहीं लो लेवल नहीं रखना है, लो कॉन्फिडेंस लेवल नहीं रखना है कि ऐसा हो जाएगा तो क्या, ज़्यादा से ज़्यादा वर्स्ट हो जाएगा, मतलब कि अपने जो मतलब एक आपको होता है ना कि वर्स्ट कंडीशन क्या हो सकती है, वही आपको मान करके रखना है कि ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, फेल हो जाएंगे interview में, बस ये आपको सोच करके जाना है और पॉजिटिव सोचना है। पॉजिटिव का मतलब कि आपको सिलेक्ट होना ही है, ठीक है, हमको अपना बेस्ट देना है, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, मैं interview में अनसिलेक्ट हो जाऊंगा, बस इस, इस तरीके से हम पॉजिटिव एटीट्यूड अपना रख सकते हैं, पॉजिटिव तरीके से सोच सकते हैं। उसके बाद में speak with right bodylanguage, हमको अपनी bodylanguage के साथ में जो bodylanguage है उसको ओपन रखना चाहिए। ओपन का मतलब कि हमारे हाथों का स्टाइल, बैठने का स्टाइल, चलने फिरने का स्टाइल जो भी होना चाहिए वो एकदम ग्रीटिंग का स्टाइल, जिस तरीके से हम उसको ग्रीट करेंगे, इंटरव्यूअर को ग्रीट करेंगे, ये सारी चीज़ें एकदम ओपन होनी चाहिए। ओपन का मतलब एकदम फ्री तरीके से, ठीक है, कोई तरीके का आपको ये नहीं कि किसी आप बाउंडेशन में ऐसा कर दो, ऐसा कुछ भी नहीं, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर क्या लिखा है कि ask also do some mock interviews. अपने कुछ आप मॉक इंटरव्यूज़ को पहले ही दे सकते हो, बहुत सारे मॉक इंटरव्यूज़ आपको अ, मिल जाएंगे ऑनलाइन, आपको भी देखने को मिल जाएंगे। Prepare yourself for the obvious questions like tell us about yourself. अब देखिए, अगर आप कोई भी मॉक interview दोगे तो आपको पहले से ही कुछ एक क्वेश्चंस का आंसर पता होगा बेसिक, जैसे कि अपने बारे में थोड़ा सा बताओ, आपकी वीकनेस क्या है, आपकी स्ट्रेंथ्स क्या है, तो इन सारी चीज़ों के बारे में बताओ। तो ये सारी चीज़ें आपको पहले से ही प्रिपेयर करके जाना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिनके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करना था। अभी दोस्तों ये पूरा जो था ये तो interview से रिलेटेड था कि interview क्या, क्या होते हैं और हमको interview का, अ, किस तरीके से प्रिपरेशन करनी चाहिए। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि जो एडवांटेज होता है interview का वो यही होता है कि जो सुटेबल कैंडिडेट हो उसका ही सिलेक्शन हो पाए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि कोई भी आ गया, क-, कोई, कोई भी कंपनी के अंदर आ गया, किसी भी तरीके की जो भी भर्ती चल रही तो बस आ गया और वो काम करके चला जाएगा, ऐसा नहीं। सुटेबल कैंडिडेट कोई होना चाहिए। और दूसरा इसका एडवांटेज interview का ये है कि कि जो इन, जो पर्सन आया है, जो कैंडिडेट आया है, उसकी क्वालिटीज़ और कैपेबिलिटीज़ क्या है, ये भी चीज़ हमको क्लियर हो जाती है, ठीक है, interview से। तो इसके दो एडवांटेज, एक तो ये है कि help in selection of a suitable candidate, और दूसरा जो हमारा इसका हमारा क्या है, दूसरा हमारा इसका एडवांटेज ये है कि helpful in measuring the qualities and capacities of the candidates, ठीक है। तो इसके दो एडवांटेज अगर आपको लिखने को आ जाते हैं तो इस तरीके से आप इसको डिफाइन कर सकते हो। तो I hope दोस्तों आपको interview क्या होते हैं और interview को किस तरीके से प्रिपेयर करना चाहिए, उसके एडवांटेज क्या होते हैं, ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं, ये सब क्लियर हो गया होगा आज के वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो हम लोग दोस्तों पब्लिक स्पीकिंग स्किल्स के बारे में बात करेंगे। So till then take care, thank you and bye bye.